और एक निवेतन आप सकसे करूँगा, जिसके घर में किलेश जादा मचता हो, बहुत जादा किलेश मच रहा हो, बहुत जादा जगड़े होते हो, बहुत जादा, तो महाराध, संकर भगवान पर, तोड़ा सा चावल, एक कटोरीं में गला लो, थोड़ा सा चावल गला, गला पर उसको पीस लो, पीस करें, उस चावल में थोड़ा सा चंदन, थोड़ी सी हल्दी डाल लो, उसका उप्तन पिजार करें, बुद्वार के दिन, कोई भी बुद्वार, संकर जी के मंदर में जाकर, संकर भरवान के श्विलिंग पर, उस चाव लेपन करो, साथ लोटा पानी, मातर साइ, साथ लोटा पानी, संकर को समर्पित करो, शिथ को समर्पित करो, अपनी कामना करकर, अपना भाउ रख, जब आपिस चलो, जिस पटोरी में से भगवन शंकर को आपने उक्तन लगाया था, वो ही कटोरी घर लेकर आप घर के मूल मूल इस्थान जो भी हैं हर हॉल में कमरे में उसकी एक एक बिंदी लगा दीजी मातर तीन बुद्भार आप कर लीजी आपके घर में कभी किलेश नहीं हो से तब भूमी का कितना भी दोश होगा सिद्ध जिस घर में रुपिया आ रहा है जा रहा है एक रुपे कमारा है तो सबर रुपे खर चो रहा है घर में पैसा नहीं दिख रहा बेपार तो अच्छा कर रहा है हो घर में चार-चार लोग कमारा है सब कोई मिलकर कमारा है तो भी पैसा नहीं दिख रहा तो अभी धन नहीं दिख़ा रुपिया नहीं दिख़ा महाराज अगर धन संचिता में नहीं बढ़ रहा है धन संचिता में नहीं आ रहा है तो महाराज शिव महापुरान की खत्ता करती है तिल्ली का लेपन तिल्ली काले कलर की तिल को लेकर उसके साथ में थोड़ा सा चावल थोड़ा सा चावल और हमारी यहां चावल के साथ में चावल की धान आती है आपको बजान में मिल जाएगी चावल की धान जिसको जो का बाग अलग हो जाता है जो गेहूं की हो जाती है पर चावल की धान पानी में गलाना नहीं है, बस कटोरी में रख लो. महाराज, दरवाजे के नस्दीक में, जब दरवाजे से आपन बाहर निकलते हैं, तो उल्टे भागने, उसको रख दिया जाए. घर से एक लोटा पानी, जिसमें कच्चा दूद मिला हो, वो कटोरी शनिवार के दिन रखकर रविवार को उठा कर ले जाकर कलस नीचे रखकर सीधे हाथ में कटोरी रखकर शंकरजी को समर्पित कर दो जल चड़ा दीजिए बाबा भोले नापके जो चरण पादुका है उस पादुका में वही पिल्ली वही चावल का भाद वही जो आप चावल का धान बोलेंगे धान उसको लेकर दोनों भाग पर समर्पित कर जाए आते समय वो दोनों भाग पर चड़ी हुई तीनों चीज़े उठा कर लेकर आ जाए दुकान में व्यपार में व्यवसाई वाली जगा पर उसको रख दीजिए कभी जिंदगी में संपदा कम नहीं होगी हुआ संपदा बढ़े तीन रविवार आपको कर ले सुक की प्रापती के लिए ये भूमी के दोशकों मिटाने के लिए आपको कठा में पहले भी कहा था बार नप्षत्र समय घडी पल दिन ये जितने भी बनाए है मेरे महादेव ने बनाए मेरे शंकर ने निर्मित कि एक एक पल एक एक घडी एक चण शिल बनाता चार महिने चतुर मास के भगवान विश्णू देव सोनी एका दसी पर जब सोने जाते हैं तो भगवान शंकर को बुला एक तेते हैं ये चार महने चतुर मास की शुरूबवात ही स्रावन शे इसलिए चतुर मास की शुरुवात है स्रावन से संकर करते हैं पहले जल में चढ़वाता हूं पहले में भजन करवाता हूं जितना भजन दान पुन्यिसमन नाम चिर्थन जो होगा चतुर मास की अंतरगा उस सब देवभाग को प्राप्त हो पित्रों को पूर्वजू को आहूतों को दान करो, पुण्य करो, सतकर्म करो चाहे गउ माता को दो, चाहे बेहन बेटी को दो चाहे किसी भिचुक को कुछ दो उस समय तुमारे चेहरे पर सल नहीं होना चाहिए उस समय तुमारे चेहरे पर प्रसनता होना चाहिए घर पर बेहन बेटी आ जाए और बेहन बेटी राखी बांद ने आई बेहन बेटी तीस देवार पर आई और तुमने एक साड़ी दी या पांसो रुपे दिये यह हजार रुपे दिये यह दो हजार रुपे दिये और भावी का मुझ भगोने जैसा हो गया चेहरा उत्रा हुआ भाई राखी बंदवाने बेठा तो पहले जेब में अंदर से जाकर पत्नी से पूछ कर आया इसको पांसो देना है कि तीनसो देना राखी बंदवाने से पहले पांटे पर बेठने से पहले आसन पर बेठने से पहले सोफे पर बेठने से पहले जब भाई राखी बंदवाने बेठता है तो पहले अंदर जाकर आपनी धर्म पत्नी से कुछता कितना दिना है क्यों भहिया कमा तू रहा है लातू रहा है तो फिर धरम पतनी से क्यों पूछा कि कितना देना है पतनी को ये कहना था आज मेरा मन है बहन साल भर से नहीं आई कुछ तो लागडाउन में चार मेहने से फोन तक पर बाती बात होती रही आई नहीं एक साल हो गया मेरा मन कर रहा है आज मेरी बेहन को मैं दो हजार रुपे देंगे, सारी के भी हो जाएंगे, चूडी के भी हो जाएंगे, और देना हो जाएँ, आज मेरा मन कर रहा है, तुम्हें बोलना चाहिए, तुम्हें बताना चाहिए, और अगर पत्नी को कहे, पती, कि तुम दो हजार रुपे दे रहे सुनो, एक किस्सो देो, मना नहीं है पांसो रुपय अलग से चूड़ी के दे दो पांसो रुपय अलग से बेहन बेटी आई है तो गाड़ी का किराया दे दो ये जब धर्म पतन ही अपने पती को कहेगी पती के चेहरे पर प्रसंदता होगी मुझे उम्मीद है, आज आप अपनी ननन्द को दे रहे हो तो आप जो अपने माई के जाओगे तो आपकी भावी इतना ही सम्मान देगी क्यों? एक उंगली जो हम किसी पर उठाते हैं तो ये तीन उंगली हमारी और जाती है हम एक के लिए अगर विवस्था करते हैं तो कहीं न कहीं आपकी विवस्था भी पूर्णता में हो पाती है आपकी विवस्था आपका भाव आपका आनन्द आप किसी के लिए अगर समर्पित हो रहे हो आप किसी के लिए समर्पन कर रहे हो आप किसी के लिए अग्रेन हो रहे हो तो वहां से उनता का अग्रेन का भाव तुमको भी प्राप्त होगा रच्छा बंदन पर भाई राखी बंद्वाने बेट रहा है तो धरम पतनी से पूछ रहा है कितने रूपे देना है प्राण छूटने के बाद भगवान विष्णु लच्छमी से पूछे बता इसको नरत बेजू किस स्वर्थ अरे बोलो तो रहे भाई भगवान विष्णु अगर अपनी पतनी से राय ले तो भोले नाथ देने से पहले पारवती से राय ले तो इंद्र कारे समालने से पहले इंद्रानी से राय ले तो ब्रह्मा ब्रमानी से राय ले तो नहीं नहीं अगर यमराज अपनी धर्म पतनी अपनी धर्म पतनी दक्षिण से पूछे ए दक्षिणा तू बता कि ये जो मरा है इसको मैं स्वर्ग भेजू की नरग, तो सबसे ज़ादा अगर दक्षिणा देवी बोलेगी तो एकी बात बोलेगी यमराज की पत्नी, एक काम करिए इसको नरग भेज दो, क्यों? क्योंकि ये कभी दक्षिण मुख करकर कोई कामी नह का को बोलो जक्षिन देखा ने कभी मैरी को कि और मुख यह मैं-' kinda ओपनी यह मुड़ानों को घरता है अपनी पत्नी से नहीं पूस्ता पहगधवान विष्णू लट्शमी से नहीं पूस्ते किसको क्या देना है? ब्रह्मा ब्रह्मानी से नहीं पूछते कि इसको क्या देना है इंद्र इंद्रानी से नहीं पूछते कि क्या देना है शंकर पारवती से नहीं पूछते कि क्या देना है तब केवल उनकी विचारधारणा केवल वही देखा जाता है कि उसका भाव के उसके भाव के थिद्गा ता की अ हिए जेसिरन लो कि बहन जेसे या ही राखी आना है थे नहीं भईया चलो बेट फार्टे पर अंदर अभी आया और ये तुने जो अपनी ननन के साथ करा अब तो अपने माई के जा और तेरी भावी तेरे साथ करे तो तुझे किसा लगेगा तीन को देने से कभी नहीं घटता शुमाह पुरान की कत्था करती है पहला बेहन बेटी को देने से दोसरा गवमाता को देने से तीसरा संत ब्रहम कभी नहीं घटता महार, बढ़ेगा घटेगा नहीं, बेहन बेटी को देने से कभी घटता नहीं है, तुमने जो दिया उसका चार गुना अगले साल तक तुम्हें प्राप्त हो जाएगा, गवमाता को एक रोटी दी है, गवमाता के निमित्त से एक रुपिया निकाला है, प्रामन को देने से कभी घटता नहीं है, आपने जो दिया, उसका हजार गुना आपको प्राप्त हो जाते है, हजार गुना है, श्री श्रीवार नमस्तु कुहम्हम, श्री सब्स्क्राइब करें, श्रुण पाश्तु ठेक्ट, लेख अलगं दमाने का कि आप अप्केंडें शिवाई नमस्तु कुहम्यम्